एक घटना और बता दूं, जिनने ना सुनी हो वो सुन ले। अगर तपस्या नहीं करेंगे तो क्या हाल होगा जानते हैं? अंग्रेजी मीडियम वाली बहू आ जाएगी। तो अंग्रेजी मीडियम वाली बहू आ गई एक के घर में, तो क्या किया जानते हैं? उसने ये किया कि वो तो कुछ करे ही नहीं। उसने ये किया, वो ना झाड़ू लगाए, ना पोछा लगाए, ना कोई खाना बनाए, ना किसी को कुछ पूछे, अपना आराम से उठे, आराम से चाय पिए, आराम से स्नान ध्यान करके अपना टीवी देखे। तो दो चार दस दिन हो गए तो सासू माँ ने कहा कि ये तो मामला गड़बड़ हो रहा है, आप कुछ कह भी नहीं सकते, चार सौ अट्ठानवे का ऐसा डर बड़ा हुआ है। अरे भाई दहेज एक्ट, बहुएं जाने आने कब किस पे दहेज एक्ट लगा दे, तो वो अलग डर बना हुआ है। तो अब सासू माँ बेचारी क्या करें कैसे करें, तो उन्होंने कहा ऐसा है बेटा कि ये बहू तो काम करने से रही, कल हम लोग एक उपाय करते हैं। कहा क्या? कहा सुबह मैं उठूंगी और झाड़ू लगाने लगूंगी, तो तुम आ जाना और कहना कि माता आप इतनी बुजुर्ग हो गई, आप झाड़ू मत लगाइए, हम लगाएंगे। तो मैं कहूँ नहीं नहीं बेटा, मैंने पहले भी काम किया है, मैं ही करती आई हूँ, मैं ही करूँगी। तुम कहना नहीं माता मैं करूँगा। तो हो सकता है कि उस शर्म के बारे में कहे कि ठीक है चलिए आप लोग क्यों कर रहे हैं, हम ही लगा लेते हैं झाड़ू। सुबह उठे, अब लगे माता झाड़ू लगाने, तो अब इधर से बेटे ने कहा नहीं नहीं माता, मैं होते हुए आप नहीं लगाएंगे झाड़ू। नहीं नहीं बेटा मैं जिंदा हूं अभी, मैं लगाऊंगी। नहीं नहीं माता मैं लगाऊंगा। तो बहू सुन रही थी बगल में, सुन रही है कुछ बोल नहीं रही, झगड़ रहे हैं और मैं लगाऊंगा मैं लगाऊंगी, दोनों हाथ से झगड़ रहे हैं, एक दूसरे झाड़ू रहे हैं। तब तक बहू ने कहा ओफो, अरे आप लोग क्यों इतना झगड़ा कर रहे हैं, एक दिन आप झाड़ू लगा लीजिएगा और एक दिन आप झाड़ू लगा लीजिएगा, इसमें इतना झगड़ने की कौन सी बात है, इतना इतना सही समाधान है, इसका सरल समाधान है। तो कहने का अर्थ है ऐसा मत करिएगा। इसके लिए अगर ऐसी बहू नहीं चाहिए तो तपस्या करिए, भगवान से वरदान मांगे। माता कौशल्या ने प्रभु से यही कहा, प्रभु यदि मुझको वरदान ही देना है तो जे निज भगत नाथ तब अहई, और जो सुख पावई जो गति लहई, सोई सुख सोई गति सोई भगति, सोई निज चरण स्नेह, सोई विवेक सोई रहनी प्रभु हम ही कृपा करी देव। माताओं बंधुओं, सोई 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 छह चीजें मांगा था माता कौशल्या ने, माता शतरूपा ने। ध्यान दीजिएगा, माता कौशल्या की प्रसन्नता का वर्णन उतना नहीं है जब भगवान श्री राम का जन्म हुआ। कब है वर्णन? जब दासी दौड़ के आई और आके कहती है माता बहुओं की पालकी दरवाजे पे आ गई है। तो ध्यान दीजिएगा, छह चीजें मांगा था। गोस्वामी जी लिख रहे हैं, पावा परम तत्व जनु जोगी, और अमृत लहई जनु संतत रोगी, जन्म रंक जनु पारस पावा, अंधनी लोचन लाहु सुहावा, और मूक बदन जनु शारद छाई, मानहु समर सूर जय पाई। एहि सुख ते सतकोटि गुण पाए मातु आनंद। कब बोले भाइन सहित बियाही घर, जब आए रघुकुल चंद। जब माता को पता पड़ा कि बहुएं घर पे आ गई हैं, कहने का अर्थ है तपस्या आपको लड़के के लिए करना है, आपको लड़की के लिए, माने बहू के लिए करना है। अच्छा, माता को वरदान दे दिया भगवान ने, चक्रवर्ती सम्राट को भी वरदान दे दिया, लेकिन माताओं बंधुओं अभी भी भगवान का अवतार नहीं हो रहा है, जन्म नहीं हो रहा है। उसका कारण उसका कारण सूक्ष्म रूप में हम लोग चर्चा करेंगे, ध्यान दीजिए। भगवान के अवतार से पहले एक और, अब सज्जन कहें कि दुर्जन कहें वो आप समझ लीजिए, लेकिन एक और व्यक्ति का अवतार होना है। हमारे यहाँ भगवान का अवतार बाद में कहा गया है। पुनि नारद कर मोह अपारा, और कहे सी बहोरी रावण अवतारा। पहले रावण का अवतार होगा, प्रभु अवतार कथा पुनि गाई, उनका तो बाद में अवतार होना है। ध्यान दीजिएगा। वैसे तो इस कथा को जब भगवान की कृपा से हम लोग एक महीना वहां कथा सुनाते हैं तो वहां पे अभी चर्चा हो चुकी है इस कथा की बहुत विस्तृत रूप से। जो वहां सेक्टर चौदह में आया होगा तो वो इस बात को जानता होगा, लेकिन यहाँ पे हम लोग सूक्ष्म रूप से और सूत्र में करेंगे चर्चा। एक राजा हुए, गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने रावण के अवतार का जो कारण बताया उसके पीछे कौन थे? गोस्वामी जी लिखते हैं, विश्व विदित एक कै कै देशु, और सत्य केतु तह बसई नरेशु। सत्य केतु नाम का एक राजा हुआ और उनके तेही के भय जुगल सुत बीरा, सब गुण धाम महारन धीरा। राजधनी जो जेठ सुत आही, नाम प्रताप भानु वसताही। सबसे बड़े जो बेटे हुए वो प्रताप भानु, यही रावण। अपर सुतहि अरिमर्दन नामा, और भुज बल अतुल अचल संग्रामा। भाइन भाइन परम सप्रीति, और सकल दोष छल वर्जित प्रीति। दोनों भाइयों के बीच में अत्यंत प्रेम रहा, अरिमर्दन और प्रताप भानु के बीच में।
माताओं बंधुओं, यही प्रताप भानु जब सत्यकेतु वनवास के लिए जाने को हुए तो प्रताप भानु को राजा बना दिया। और प्रताप भानु को जैसे ही राजा बना दिया ना, माताओं बंधुओं, इतने धार्मिक राजा हुए, इतना धर्मपरायण राजा हुए कि गोस्वामी जी लिखते हैं कि जहां लगी कहे पुराण श्रुति, एक एक सब जागो, बार सहस्त्र सहस्त्र नृप किए सहित अनुराग। हजारों हजारों बार यज्ञ किया प्रताप भानु ने, हजारों हजारों यज्ञ कराए, हजारों हजारों दान पुण्य किए, लेकिन इससे पता नहीं पड़ता कि वो धार्मिक थे, इससे पता नहीं पड़ता कि वो आध्यात्मिक थे। आध्यात्मिक थे प्रताप भानु अभी तक तो। क्या किया? क्योंकि वो यज्ञ कराते थे, पूजन करते थे, सब कुछ करते थे, लेकिन हृदय न कछु फल अनुसंधाना, भूप विवेकी परम सुजाना। कोई फल नहीं रखते थे अपने मन में। वो क्या करते थे? सब कुछ सब कुछ करई जो करम धर्म मन बानी, वो सब वासुदेव अर्पित, क्योंकि नृप ज्ञानी। ज्ञानी राजा थे, वो सब भगवान को समर्पित कर देते थे। हम लोग भी जो करें वो हरि ही समर्पित, बिनु सत्कर्मा कर दें। माताओं बंधुओं, जब प्रताप रवि भय नृप, फिरई दुहाई देश, प्रजापाल अति वेद विधि, कतौ नहीं अघलेश। राजा बने, सारे पुण्य सारे प्रताप करने लग गए, पाप का पाप का नामो निशान नहीं रहा। प्रताप भानु ने सकल अवनि मंडल ते ही काला, एक प्रताप भानु महिपाला, एक वही प्रताप भानु रहे जिन्होंने सारी पृथ्वी पर, सारे धराधाम पर राज किया। लेकिन कथा कहां से आती है? कथा आती है कि एक बार प्रताप भानु शिकार करने के लिए विंध्याचल वन की तरफ चल पड़े। चढ़ी बरबाजी बार एक राजा, और मृगया कर बहु साजी समाजा, विंध्याचल गंभीर बन गयो, और मृग पुनीत बहु मारत भयो। वहां जाकर के उन्होंने बहुत शिकार किया, बहुत लोगों को मारा। तब क्या हुआ माताओं बंधुओं, वहीं देखते देखते उनको एक सुअर दिख गया। फिरत फिरत नृपहिन फिरत फिरत बनहिन नृप दीख बराहू, और जानू बन दूरे शशि ग्रसिराओ, नहीं बड़ मुख नहीं बड़ विधु समातो मुख माही, और मनहु क्रोध बस उगलित नाही। ये केवल दांत थे उसके इतने। ये सब मैं बहुत विस्तार में नहीं कर रहा, केवल सूत्र में आज प्रताप भानु का विराम दूंगा। कंदरा में वो तो छुप गया, लेकिन ये उसका पीछा पीछा करते हुए उसे पकड़ने के चक्कर में ये अपने आप को खो दिए।
सबको छोड़ दिए, जितने लोगों के साथ आए थे अकेले हो गए, केवल अपनी जिद के कारण। कोई बात नहीं, घूमते फिरते एक आश्रम में पहुंचे। उस आश्रम में एक ऐसा राजा रहता था जो कपटी मुनि वेश बना के बैठा था। फिरत विपिन आश्रम एक देखा, ताह बस नृपति कपट मुनि वेशा। अब वो कपटी मुनि के वेश में बैठा हुआ था। दरअसल क्या हुआ, ये प्रताप भानु पहुंचे तो उनको लगा वाह, प्यास लग गई थी, भूख लग गई थी, घोड़ा भी त्रसित था, खुद भी त्रसित थे। वही महात्मा की शरणों में गए। वो महात्मा तो था नहीं, वो तो कपटी मुनि था। अब ये गए, इसने पहचान लिया, ये तो मेरा वही राजा है जिसने जिसने मेरे भाइयों को मारा है, मुझे मारा है, मेरा राज्य छीना है। समझ गया वो। अब लेकिन ये नहीं समझे। अब जब ये नहीं समझे, आओ आओ बैठो, जलपान करो, आश्रम में विश्राम करो। अब ये तो बैठ गए विश्राम करने, गड़बड़ यहां से प्रारंभ हो गई। बस पहली बात तो संगत, देखिए संतों के पास बैठेंगे तो सत्संग मिलेगा और कुछ नहीं मिलेगा तो आप एक बात नोटिस करिए, या आप इतने बड़े कुंभ पे घूम रहे हैं, हो सकता है आप में से कई लोगों ने सत्संग ना सुना हो, कथा ना सुनी हो, संतों के पास ना बैठे हो, लेकिन एक बात तो अनुभव की होगी कि ये इस पूरे क्षेत्र में जितनी पॉजिटिव एनर्जी का संचार है, क्या आपको कहीं और मिल रहा है बाहर, कहीं किसी और शहर में, कहीं और? क्योंकि इतने सारे तपस्वी संत एक साथ विराजमान हैं, सारे देवता देव दनुज किन्नर नरसेनी सादर मज्जहि सकल त्रिवेणी, सब लोग यहाँ विराजमान हैं। इसलिए यहाँ घूमते ही लगता है कि कितनी पॉजिटिव एनर्जी है। संत सभा चौदिशी अवराई, सब जगह संतों की सभा है इसलिए। और वही आप किसी मदिरालय में चले जाइए, किसी जुआ खाने में चले जाइए, कहीं दुष्टों के बीच बैठ जाइए, तो चाहे उनसे आप बात करें ना करें, एक नेगेटिव एनर्जी का संचार होना प्रारंभ हो जाता है वहां पे। यही प्रताप भानु एक कपटी के पास बैठे तो बुद्धि फिरने लग गई, नंबर एक। और दूसरी बात, मज्जन पान समेत है की नृपति हर्षाई, खान पान भी कर लिया उसका। हम लोग कहते ना कि जैसा करोगे संग वैसा चढ़ेगा रंग, और जैसा खाओगे अन्न वैसा होगा मन। अब बस बात बदल बदल गई। गोस्वामी जी जिनको प्रताप भानु कह रहे थे, वो क्या लिखते हैं उन्हीं प्रताप भानु को कि आसन दीन हो अस्त रवि जानी। एक एक अर्धाली में दो भाव निकाल रहे हैं यहाँ पे गोस्वामी जी। अस्त रवि माने सूर्य भी अस्त हो गया, और दूसरा अस्त हो गया वो जो भानु प्रताप थे, तो भानु का प्रताप भी वो अस्त हो गया। जैसे ही भोजन किया आप बैठ गए साथ में, और बैठे पूछा कि क्या नाम है आपका, यहां से गड़बड़ शुरू। अरे भाई एक बात बताइए, एक बात बताइए, प्रताप भानु से एक तनु ने बोला कि आप कहाँ से आए हैं, क्या करते हैं, आप ऐसे क्यों घूमे। ये बड़ी ये बड़ी सुंदर बात है, ये ये दोहा बड़ा बहुत माने। एक बात आपको बताऊं, इस पूरी रामचरितमानस में किसी भी प्रसंग को उठा लीजिए, ये अपने आप में इतना अलौकिक प्रसंग है ये वाला भी, ऐसी ऐसी नीतियों की बात है। लेकिन ठीक है ये बात कि नौ दिनों में सब संभव नहीं होता, हमको आगे भी बढ़ना है, तो इसलिए थोड़े सूत्र में इस बात को बताऊंगा। जैसे ही एक तनु ने कहा कि क्यों प्रभु को तुम कसबन फिरहु अकेले, और सुंदर जुबा जीव पर हेले, चक्रवर्ती के लक्षण तोरे, और देखत लगा दया लागी अति मोरे। कौन हो, अपना नाम तो बताओ क्या है। तो प्रताप भानु क्या कहते हैं जानते हैं? कहते हैं हाँ मुनिवर, आपने प्रताप भानु का नाम सुना है क्या? तो उन्होंने कहा हाँ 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 सुना है। क्या आप वो हैं क्या, आप वही हैं क्या? नाम प्रताप भानु अवनीसा। अरे हाँ हाँ सुना सुना, आप वही हैं क्या? और उन्होंने नहीं नहीं मैं वो नहीं हूं, मैं उनका मंत्री हूं। हाँ साहब, संत मिलन को जाइए तजी माया अभिमान। वो मुनि है कि कपटी मुनि है कि अच्छे मुनि है, क्या है? आप तो संत समझ के ही गए ना, तो आपको क्या ये चाहिए कि आप झूठ बोले संत से? झूठ बोले, झूठ बोल दिया। बोले तासु सचिव मैं सुनहु मुनीसा। तो एक तनु मन में प्रसन्न हो गए, उन्होंने कहा चलो भगवान, आधा पाप तो आपने यूं ही हमारा काट दिया। अरे भाई झूठ से झूठ बोलना कोई झूठ थोड़ी होता है। जब ये खुद ही हमसे झूठ बोल दिए तो अब हम बाइज्जत बरी है। अब बोले फिरत वहेरे परे भुलाई, बड़े भाग पद देखे आई, हम कहा दुर्लभ दरस तुम्हारा, और जानत हो कछु भल हो निहारा। तो मुनिवर कहते हैं हाँ हाँ वो तो ठीक है, लेकिन कह मुनि तात भयउ अंधियारा, और जो जन सतर नगर तुम्हारा। अभी मत जाना, बहुत दूर जाना है आपको। तो क्या मतलब? बोले राजा निशा घोर गंभीर बन, मैं रास्ता भी बता दूंगा तो भी नहीं ढूंढ पाओगे। पंथ न सुनहु सुजान, बसहु आज अस जानी तुम, और जायउ होत बिहान। सुबह चले जाना, रात रुक जाओ। तो प्रताप भानु क्या कहते हैं जानते हैं? अरे मुनिवर, ये रात मेरे जीवन की सबसे अच्छी रात है, मैं खोया नहीं हूं, मैंने तो आज प्राप्ति की है। ना मैं भटकता तो मैं ना मैं यहां पहुंचता, आपके दर्शन हो गए मुझे, मैं तो भगवान का कृपा पात्र हूं। जानत हूं कछु भल हो निहारा, मेरे साथ बहुत अच्छा होना है। गोस्वामी जी ने कहा कोई अच्छा अच्छा नहीं होना तुम्हारे साथ।
ये तो तुलसी तुलसी जसी भवतव्यता, जैसी भावी होगी ना माताओं बंधुओं आपकी, ध्यान दीजिएगा, जो होनहार होना होगा प्रकृति उसी प्रकार से आपके साथ घटनाएं करने लग जाएंगी। तुलसी जसी भवतव्यता तैसी मिले सहाय, और आपुन आवई ताहि पही ताहि तहां ले जाए। यही होना था, सार तो यही है प्रताप भानु और हमारे एक तनु का। वही एक तनु से इन्होंने कहा कि मैं राजा बन जाऊं, जरा मरण दुख रहित तनु, समर जितै जनि कोई, एक छत्र रिपुहीन मही राज कलप सत होई, बहुत राज करूं। उन्होंने कहा अच्छा ऐसा तो कर तो सकते हैं, लेकिन ब्राह्मण नहीं होंगे आपके वश में, यहां गड़बड़ हो गई। अरे तुम क्षत्रिय हो, वो कह रहा है कि कालू तोपद नाई शीशा, एक विप्र कुल छाड़ी महिषा। क्यों वो क्यों नहीं करेंगे, वो प्रणाम क्यों नहीं करेंगे? नाई शीशा, शर्म आनी चाहिए तुमको, क्षत्रिय वंश में हैं आप, वर्णाश्रम व्यवस्था के अनुसार क्षत्रिय छोटा भाई है, ब्राह्मण बड़ा भाई है। प्रताप भानु कहना था आप कैसी बात कर रहे हैं, अरे ब्राह्मण के हम पैर छूते हैं, उनसे हम पैर थोड़ी छुआएंगे। नहीं नहीं क्यों नहीं छुएंगे? अरे कैसे छुएंगे, वो तपस्या करते हैं। तपबल विप्र सदा बरियारा, तिनके कोप ना को रखवारा। अरे नहीं नहीं करिए कुछ तो करिए। अरे कहा मैं कसम खा के कहता हूं नहीं हो सकता ये। चलना ब्रह्मकुल सन बरियाई, सत्य कहूं दो भुजा उठाई। कसम खा के कह रहा हूं नहीं हो सकता। अरे अरे कुछ तो करिए, करना पड़ेगा। यही मामला गड़बड़ हो गया बस। और माताओं बंधुओं, यही ब्राह्मणों को ये कह देते कि ब्राह्मण तो सेवा से संतुष्ट होते हैं, ब्राह्मणों को तो हम चरण छू के अपने वश में कर लेंगे। भगवान ने हमको तो बचा लिया तुमसे, लेकिन अब तुमको कैसे बचाएंगे हमसे? हमसे अब तुमको कोई नहीं बचा पाएगा। भगवान ने बचा लिया हमको तो तुमसे। जय है सीता समेत परिवारा, अब गए तुम। क्या बोले? संभत मत नास्तव हो, कुलदाता न रहई कुल को, जलदाता न रहई कुल को। भरद्वाज जी से जागबलिक जी ने पूछा ये क्यों हुआ प्रभु, क्या कारण था ये सब होने का, इतने धर्मपरायण राजा के साथ ऐसा क्यों हुआ? उन्होंने कहा ये भी होनहार था परमात्मा के प्रति, ये परमात्मा बनना चाहते थे। बड़ी दीर्घ चर्चा है। जरा मरण दुख रहित तनु, ये परमात्मा है, हम लोग नहीं हो सकते। क्या मतलब? बोले भरद्वाज सुनु जाही जब होई विधाता बाम, तो धूरी मेरु सम जनक जम, और ताही प्याल समदाम। परमात्मा जब विधाता बाम हो जाता है ना, तो धूल भी सुमेरु हो जाती है, जन्म देने वाला मारने लग जाता है, और सर्प भी, रस्सी भी सर्प बन के डसने लग जाती है। इस दोहे के आगे की चर्चा हम लोग कल करेंगे।